एक सच्छे मन से अच्छे मन से मैंने एक सुरुवात करी मैंने कहा कि एक पृधान मंतरी जी के कहने पर लोगों ने अपने घरों में छिप गए समर्थन किया कोई बाहर नहीं निकला तो क्यों ना पृधान मंतरी जी कह रहे हैं कि 2020 कमाने के लिए नहीं है आननंद के लिए नहीं है मौजमस्ती के लिए नहीं हैं सिर्फ जीवन को बचाने के लिए हैं तो ठीक है अची बात हैं जीवन को बचा रहे हैं एक भी वरग बहार नहीं निकला लानें किसी को वरग को बांटा नहीं है कोई गरीव एंखी कमीर है हर वो वरग जिसका सोसण हो रहा मैं एक प्रयास किया सब्रज करें सब्रृतिंग君 अपने करज़ों पर 30% से ज्यादा लोग नौकरी नहीं कर रहे हैं ऐसे में टोरेंट वालों को क्या अपनी जमाहुर्जा खर्च नहीं करनी चाहिए जिसका एक दसक्त से तुम सोचन कर रहे थे एक अच्छे मन से एक साफ मन से मैंने एक उम्मीद उठाई किसी प्यारोप नहीं लगाया कि किसी को काम करना चाहिए और नहीं करना चाहिए बस मैंने एक सच्छे मन से काम किया कि लौकडाउन अवदी का बिल माप होना चाहिए और मैंने काम करना शुरू किया आप लोगों ने मुझको दो लाख लोगों ने देखकर कि मेरा समर्थन किया तो मुझे लगा कि आगरा में दो लाख लोग मुझे देख रहे हैं अब मुझे किसी की आपशक्ता नहीं है एक अखवार ने मुझे नहीं छापा एक टीवी ने मुझको नहीं छापा, एक किसी व्यक्ती ने मुझसे यह नहीं कहा कि ठीक है या नहीं, लेकिन मैंने आपके देखा कि वीडियो को दो लाख लोग देख रहे हैं ना, तो मुझको समर्थन मिलके आगरा को, मैं टोरेंट गया, मैं डीम कार्या ले गया, मैं आज आपको वो सब बताता हूं, जो सच-सच हुआ, मुझे आपशकता नहीं है, आप चाहिए बिगड़े या बने, लेकिन मैं सिर्फ देखा मैंने आगरा की जनता का उस्सा कम हो रहा है, तो मैं तो आपके बीच में सिर्फ अपनी बात कहना चाहता हूं, उसके बाद ऐसे कोई कोई सुनें, ना सुनें, कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला, मैंने इमांदारी से काम किया, मैं टोरेंट का रहा ले गया, मैंने भईया, जो बिजली को बिल माफ होनों चाहिए, बिनने हाद जोर के खड़े एगे, बोलिया, हमाई अधिकार छेतर में नहीं आता है, ग्याप मुझे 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 मुझ जा और आपने मुझे बताएघया जाना हूँ ना मैं चला गया नहीं मैंने हाइक पोड में जाकर करने मेरी जंटा नहीं ती कि मैं इतना बड़ा वकील कर पाऊँ मैंने वकील किया विस्वास मानो ठोड़ा दो गिर्वी कार को रुखवा लेता है कौन अंदर आके उसकी उसमें बैठ जाता है कोई पता ही नहीं लगता लेकिन इमांदारी से लड़ रहा हूं अजब फिर मां पहुंचे हाई कोट हाई कोट में जब मैंने अपनी बात रखी तो उन्होंने काम 15-16 तारीक तक इस काम को करा लेंगे को कोई दिक्कत नहीं बजा वीडियो मत बनाना क्योंकि वीडियो बना गये तो पबलिक के लिए बात जाएगी तो अच्छा नहीं लगेगा को हमने कि यह नहीं बनाएंगे बीस तारिक बाइस तरीक तक कोई वीडियो नहीं बनाई लोगों में उस्सां कम हुर। फिर वीडियो बनाके करा कि आ परेशान मतों लढाई चल लई है फोटू चपैं नहीं चपैं अख़बार में आया नहीं आयाए काम होना चाहिए काम के लिए लड़ रहा हैं उसलोग तो काम के लिए लड़ रहे थे काम के बाद मन सब काम किये फिर उनोंने कहा कि हब आपको वहां जाना है इलावाद चले गए पूरी दुपैरी हो गई खाना नहीं खाया इधर से उधर उधर से इधर उधर उधर चारों कौनों में भाग रहे थे और सोच रहे थे कि दो लाख लोग संग दे रहे हैं इसलिए निरास नहीं होना है अपना काम कर रहे थे किसने क्या किया किसने इताने क्या किया और से हमें कोई मतलब नहीं मेरे लिए कोई बुरा नहीं है मैंने आपका कभी कोई सहयोग नहीं लिया मैंने आपका कभी बुरा नहीं किया किसी का भी और मेरे लिए आप बुरे नहीं हो लेकिन आगरा के भले की बात थी उस दमने आप तो सिर्फ इतनी सी बात थी कि मैं तो निश्ठा से काम कर रहा था के वल आपके लिए मेरा आप से बस इतना ही अन्रोध है उसके बाद में मुझको कहा गया कि हम लोग 25 तारिक हमाई 24 को सनवाई है 24 को हमाई फाइल को दबा दिया उन लोगोंने नहीं होई सनवाई 25 हम मैं 24 तारिक को यहां पर टोरेंट वाले आ गए लाइट को काटने के लिए मंदिर के और मुझसे पूछने लगे कि हां या मीटर कहां लगा हुआ है हम लोगी मीटर मंदिरों पर कहां होता है कौन बिल देता है कि फॉन मत करो हमको फॉन आ रहे हैं तो वीडियो ड मतलब नहीं है मुझको ऑफिस से बेजा है कि यहां की लाइट को मुझको अटाना है हमने वीडियो बनाना शुरू किया वो भाग गए उसके अगले दिन हम लोग हाई कोट चले गए मैंने वीडियों से आपको अफगत कराया हाई कोट जाने के बाद मैं सुवेश साम तक है मैं मैं से बढटता रहा और साम को आये तो सबस्कर उन्होंने छो स्थे तारीख लगा दी मुझे बछाने की लिए मना किया था लेकिन मैं आज आपको बता D button किया खरता यह विर किसे कर रहा हूं। लेकिन मैं आगरा के लिए इमांदारी से लड़ाई लड़ रहा हूं मेरा आप से सिर्फ इतना अर्रोद था कि मेरे उस्सा को अरे भाई या 36 मरीज है मां में एसन होस्पीटल में साड़े आठ सो सरकारी डॉक्टर और 2000 जूनियर डॉक्टर लगे में बिनको इलाज ना कर पाई बिनको उससा इत्यक बढ़ा रहे हैं कि इनके काजें फूल बरसा रहे हैं सब काम कर रहे हैं मैं तो मैं तो इतनी निष्ठा से लगा हूं मुझे आपको सम्मान नहीं चाहिए लेकिन मैं बस आपसे इतना चाहता हूं कि इस लड़ाई में मेरा साथ देना चाहिए था साथ कैसे देना चाहिए था मैं किसी भी रास्ते से मैं रोज निकल रहा हूं और देखता हूं जाकर के कि कोई बिल तो नहीं भर रहा है किसी आती मैंने फिर ऐसा क्यों कि आज मैंने आपके कहने प्यां करके आपके उस्ता को देखते हुए जो मैं वहां तक गया मेरा आप कोई साथ देने वाला नहीं है मेरे साथ में कव कौन क्या कर दे पता नहीं दो लोग रापना सोते नहीं मंदर पर सर्फ इसलिए इंतजार करते ह हैं कि बाबा को कुछ हो नहीं जाए सभी लोग अपनी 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 चंता के निस्वाल लगे हुएं मेरा तो सिर्फ इतना ही काम है यदि मेरा उस्ता बढ़ता ना तो मैं जीत के लौटता मैंने अपने आपको घिर्वी रखके आगरा की लड़ाई लड़ी है मेरी चंता कौँगा तो फिर मेरा सोसंड शुरू हो जाएगा लेकिन फिर मैं आज आपसे बता देता हूं सभी लोग मुझे नजर रखे हुए कौन क्या करे कोई पता नहीं है कौन तीसरा कि इसको दुस्मनी को निकालने वो भी पता नहीं है मेरा बस इतना सा काम था आप मेरा उस्ता बढ़ा देंगे ना प्रधानवंत्री जी ने कहा के लला कोरोना आ गया है वो बजाओ बांस बंगूडे तमूडे क्यार घंटी गड़याल बजाओ मुंबत्ती जलाओ आपने जलाई देश का उस्ता बढ़ाया आपने चला गया क्या नहीं गया ना अभी भी है सहर में उन्होंने कहा कि आप मुबाइल जलेंगे तो आपने जलाए लाइट बंद करेंगे तो आपने करी गया नहीं गया ना उनका उस्ता बर्दन हो रहा था लेकिन मेरा उस्ता बर्दन नहीं हुआ कभी किसी नहीं निकाला उसका दर्द नहीं है अकवारों का टीवी का कोई दर तो मुझे यह कि जो आपने दो लाख लोगों ने मुझे को समर्तन किया ना दो लाख लोगों ने देखा ना आज या तो उन में से कुछ लोग बिल जमा करें और अब उनको इस लड़ाई से कोई फर्क नहीं पड़ता है या फिर अब वो चाहते नहीं है कि मैं उनकी लड़ाई लड़ो तो मैं क्यों हाई कोट तक जाओं क्यों जाकर के वाँ परेशान हूं भूखा प्यासा पड़ा रहता हूं नंगे पैर इदर से उधर भागता हूं क्यों इतना परेशान होंगा मेरी आप से सिर्फ इतनी अन्रोध है इसलिए कुछ रहत आपको देनी चाहिए उर्जा मंतरी को अपनी जमा उर्जा खर्च करनी चाहिए अरे जीवन में पहली बार ऐसी बीमारी आई मैं दुनिया के लिए गंटे गड़याल बजाएं लेकिन एक बार अपने लिए भी तो करो अपना छपर भी तो बहांदो इसको बहांदे हो जो गिर जाएगा किसी दिन तो वानगी तु पागल हो गई है मेरा जनम क्या इस चोटे काम के लिए हुआ है मैं छपर बांदूंगा वो तांतरिक विद्या का काम करता था इत्ती देर में उसका कोई एक गिरहाक आया जो अपना भूत उतरवाने आये उस बांदूं लेकिन इतनी देर में उसकी पतनी निकल के आई और बोली तुम पर वो छपर तो बना नहीं है घर का तुम आताल पाताल को बेसक बांदते रहो उससे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला तो उसी प्रकार हमने गलाय ट्रें बंद कर दई हमने घंटे गड़याल बजा आजाएगा लेकिन मेरा उस्सा नहीं बढ़ाया गया मैं तो तुम्हारे छपर को बांदने के लिए लगा था लेकिन अपना चपन नहीं बांदा गया मैं 6 तारीख डेट पढ़ी है उसमें कई लोगों ने मेरी आस पर बी तक बिल जमाने कियें लेकिन मेरा उस्सा कम हो गय है अब मुझको 50,000 लोग ही देखते हैं इसका मतलब 1.500,000 लोगों ने या तो बिल बर्दी आ है हर जगे पर जाकर मैंने देखा है कि मैंने कहा कि आप 30 तारीक तक जग तक हमारा कोई फैसला नहीं आ जाता तब तक आप रोज एक टोरेंट के लिए पोस्ट डालो और कोई भी फैस्बुक खोले तो उसे लगना चाहिए मेरा नाम नहीं हो लेकिं टोरेंट का तो विरोध होना चाहिए लेकिन एक दिन दिखता है दूसरे दिन नहीं दिखा मेरा उस्टा कमजोर हुआ तो मुझे लगा कि फिर मैं काय के लिए मां हाई कोट में ना कमरा मिलता है ना मां मिलती है तो मैं काय के लिए मां जाओ सब अपनी जान बचा रहे है को रोणा से तो मैं काय के लिए जान लगाने में मेरा घरुस्सा होता तो मैं काम करता जीत के लौटता मैं आपके कमेंट एक दो पढ़ लेता हूँ आप जैसा कह रहे हम आपके साथ हैं मैं आप से सिर्फ एक चीज की अपील चाहता हूं मैंने अंतिम वीडियो अपनी और से बनाया है छे तारीक को क्या होगा उस सुनवाई को मैं जरूर सुनने के लिए हाई कोट जाऊंगा क्या होगा मैं जाऊंगा मेरा सोसन जितना छे तक होगा मैं करवाएं लेकर है लेकर जब ककुषी को कोई खरीद नहीं पाता है तो उसको रास्ते से जरूर अटा देते हैं में दो कोई फड़ा नहीं पड़ेगा लेकिन मैं काम करूंगा आपके लिए लेकिन वीडियो अंतिम होगा या तो उस्साह में आपका ऐसा लगना च तिन वो उकतिस अगस्त तक हो गई हैं एकतिस अगस्त तक अगर आप कुछ भी नहीं करेंगे ना तो आपकी लाइट कोई काट सकता है और आये ना कोई राजामंडी के चोराया है ना वहां जाओंगा सुबह 10 बजे और मैंने एक तक्ति बनवाई है उस पर मैंने लिखवाया है लोगडाउन अवधी का बिल आगरा की जनता नहीं देगी क्योंकि मामला हाई कोट में विचारा दीन है जब तक सनवाई नहीं होगी तक तक बिल नह करेंगे और मैं कल राजामंडी पर अकेला जाओंगा उस तक्ति को लेकर पूरे पंद्रा मिनट खड़ा रहूंगा और उस तक्ति को लेकर के जो हुई इस रोड से निकलेगा वो उसे मुझे देखेगा और मैं आगरा का फिर से एक बार उससा बढ़ाऊंगा और कहूंगा आगरा बिल नहीं देगा लोक्टाम का और क्योंकि मामला भाई कोर्ट में बिचारा दीन है छे तारीक को तुमारी सुनवाई लगी है जाओंगा चाहे तुम अभी सुनो या नहीं सुनो पर वीडियो मेरा आखरी होगा लेकिन मैं फेस्बुक चलाऊंगा वीडियो नहीं बनाऊंगा देखूंगा कि लोगों में उस्षा आया या नहीं लोग अपने लिए कुछ चाते हैं नहीं यदि मुझे लगा क्या फेस्बुक पर लोग लिखने लगे हैं और टोरेंट को बुरा मानने लगे हैं बहुत बहुत बड़ी कंपनी हैं बहुत बड़ी कोई तक तक मेरी सुनवाई नहीं हो जाए हम भार जाए मैं सुप्रीम कोट जाने तक की हिम्मत रखता हूं लेकिं तुम मुझे हराओगे तो मैं यहीं रुक जाओंगा मैं कहीं नहीं जाओंगा मेरा बस सनरोज सुईकार करिए कल तीस तारीक को सुबह दस वजे जहां भी हम लोग हों वहां एक तक्ती लें बनाएं उस पर लिखें लोगडाउन अबदी का बिल हम नहीं देंगे क् हाई कोर्ट में मामला विचारा दीने और खड़े हो जाओ पंदरा मिनट की लिए उस जगे पे फिर मेरा उस्सा अगर बढ़ता है तो मैं काम ऐसे करूंगा किसी की जरूत नहीं पढ़ने दूँगा आप आगरा को और आपको यह मेरा वादा है आप लोगों से और यदि और दूसरे के लोग मदद करना चाहते हो इमांधरी से कर मदद करना चाहते हो न तो हाई कोड स्प्रीम कोड कचुट प्रून नहीं है नंगे पैर भी आदिमी जा भी सकता है जो मदद करना चाहता हो मेरा आप से इतना अनुरोध मे는 कर दिया ज्यादा बोलनेसे कोई तक यह टोरेंट वाले इनकी ऐसी तैसी हो जाएगी लेकिन जी हमें रोक नहीं पाएंगे और जो इनका मन करे मादे गोली फरक नहीं पड़ेगा लेकिन आगरा की जंता मेरे संग होनी चाहिए तो फिर देखो कैसा आनंदाएगा धन्यवाद आपने मुझे सुना बस मुझे अच्छा लगा अंतिमबार मेरी तरफ से अंतिमबार है जो लोग सुन सकते हैं तो आगे भी भेजने का अगर काम करेंगे तो हर वर्ग तक ये बात पहुंचेगी ये मेरा दर्द है जो मैं आप से नहीं कहूँगा तो किससे कहूँगा मेरे मैय अब आप नहीं है मेरे पोच्ट ऐसी डाली है यदि मुझे दो दिन में लगेगा कि हां काम सेला है और एक कोई लायट का काठ ने आए तो उसके पकड़ा दे पिलास काठ के दिखा और वीडियो बना काठ नहीं सकता है का 30 अगत तक अब तो टोरेंट को लगा कि हम हार जाएंगे मर जाएंगे तो द सबको लड़ने पड़े अपने अपने युद्ध चाहे गौतम बुद्ध हो चाहे भगवान राम हो कोई भी हो सबको लड़ने पड़े अपने अपने युद्ध पै कर लीजिए मैं बस आखरी बार हूँ आपके साथ यदि मुझे लगा दो दिन में हां के उस्सा हुआ तो कि मेरा उस्सा नहीं हुआ इसलिए मैं परेशान हूँ